हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence tutor में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Coast Guard Navik GD DB और Yantrik के रिगार्डिंग साइंस के प्रैक्टिस सेट नंबर नाइनटीन को। इससे पहले साइंस के 18 और भी प्रैक्टिस सेट्स को दिया गया है, तो जिन लोगों ने उन प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो अभी तक प्लेलिस्ट में जाइए और सभी प्रैक्टिस सेट्स को एक साथ वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। इन वीडियोस के पीडीएफ के रिगार्डिंग हमने आपके लिए एटी नाइन रुपीज़ का बैचेस प्लान किया है, तो जिन भी स्टूडेंट को इन सभी वीडियोस के पीडीएफ को चाहिए और कहें तो आपको प्रीवियस बैचेस के पीडीएफ और साथ ही साथ आपके इंपॉर्टेंट फार्मूलाज और क्वेश्चंस प्रैक्टिस के भी पीडीएफ्स आपको इस बैचेस में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और ये बैचेस तब तक वैलिड हैं जब तक आपके zero to twenty twenty two batches आपके ख़त्म ना हो जाते हैं, ठीक है। और आप इस बैचेस में पर्सनली डाउट भी पूछ सकते हैं। तो आप इस बैचेस के रिगार्डिंग और भी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, इस बैचेस को कैसे लेना है, क्या करना है, उसके रिगार्डिंग आप सिंपली चैनल पे जाइए। चैनल के स्टार्टिंग में ही आपको एक वीडियोस दिख जाएगा, आप उस वीडियोस पे क्लिक करके इस बैचेस के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो लेक्चर्स की ओर। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि electrostatic precipitator is use to control. Electrostatic precipitator का उपयोग नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। तो किसके नियंत्रित करने के लिए, यानी किसको कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है? तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर जो होते हैं आपको, जिसे कि हम ई एस पी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, और इसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक एयर क्लीनर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, ये आपके एयर पॉल्यूशन को क्या करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाता है आपका option number one is the right answer, यानी वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, इसे हम ई एस पी के नाम से भी जानते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, और इसको हम electrostatic E L E C T R O S T A T I C, electrostatic air cleaner के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक एयर क्लीनर के नाम से भी जानते हैं। ये क्या करता है, आपके गैसेस में से या फिर कहें तो आपके एयर में से क्या करता है, पार्टिकल को हटाता है। किस कारण से, किससे, तो वो फोर्स लगाता है। किसके कारण, इंड्यूस इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज से जो फोर्स लगाता है, उस फोर्स के कारण ये क्या करता है, गैसेस में से आपके पार्टिकल को हटाता है, डस्ट पार्टिकल को हटाता है, और ये क्या करता है, एयर को क्लीन करता है, ठीक है। तो आप सिंपल समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर होता है उसे हम एयर पॉल्यूशन के कंट्रोल करने के लिए यूज किया करते हैं, और इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक एयर क्लीनर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो आंसर होगा option number one is the right answer. Next question आपका number two question. Number two question में लिखा जा रहा है कि the time period of second pendulum is, ठीक है। इसे प्रीवियस वीडियोज में हमने आपको बताया था कि कैसे टाइम पीरियड जो आपके होते हैं मून पे और अर्थ पे डिफरेंस होता है कि यदि किसी भी पेंडुलम को अगर मून पे ले जाते हैं तो टाइम पीरियड बढ़ता है कि घटता है, क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया था। तो आप उस क्वेश्चन को जरूर देखिएगा, उस वीडियोस को जरूर देखिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में लिखा जा रहा है कि the time period of second pendulum is, ठीक है, सेकेंड पेंडुलम का टाइम पीरियड कितना होता है, एक सेकेंड के लोलक का आवर्तकाल है, तो कितना होगा उसका टाइम पीरियड, ठीक है। तो time period of simple pendulum जो होता है, सॉरी टाइम पीरियड जो होते हैं आपके सेकेंड पेंडुलम का, वो कितना होता है, तो आपका दो सेकेंड होता है। तो इसका आंसर हो जाता है आपका option number two is the right answer, यानी टू सेकेंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है number third question. Number third में लिखा जा रहा है कि for a person having Hypermetropia the near point is. कहा जा रहा है कि जो पर्सन होते हैं जिनके, जिनका हाइपरमेट्रोपिया होता है, ये क्या होता है आपके आई का बीमारी होता है, मेट्रोपिया होता है, हाइपरमेट्रोपिया होता है, आपने पढ़ा होगा। तो जो पर्सन जिनको हाइपर, हाइपरमेट्रोपिया हुआ हो तो उनका जो कह सकते हैं कि नियर पॉइंट होता है वो कहाँ पे होता है, तो पर्सन जिनका हाइपरमेट्रोपिया हुआ हो तो उनका जो नियर पॉइंट होता है वो क्या हो जाता है आपका ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर हो जाता है, यानी 25 सेंटीमीटर से दूर चला जाता है, ठीक है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है आपका हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है आपके हाइपरमेट्रोपिया में जो होता है आपका जो नियर पॉइंट होता है किसी भी पर्सन का जो नियर पॉइंट होता है वो क्या होता है शिफ्ट कर जाता है अवे फ्रॉम आई, यानी आई से दूर शिफ्ट कर जाता है। तो इस कारण से जो नियर पॉइंट होता है वो ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर का हो जाता है। नॉर्मली जो नियर पॉइंट होता है वो 25 सेंटीमीटर का होता है, लेकिन हाइपरमेट्रोपिया बीमारी होने के कारण ह्यूमन का क्या होता है आपके नियर पॉइंट जो होते हैं वो क्या होते हैं शिफ्ट हो जाते हैं आई से, आपके आई से शिफ्ट हो जाते हैं, तो वो क्या हो जाता है आपका ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर हो जाता है। इस बीमारी में क्या होता है आपको कि दूर का चीज़ तो अच्छे से दिखता है, लेकिन नियर विजन जो होता है वो क्या होता है आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। नियर विजन क्या होता है आपको थोड़ा सा परेशानी होता है उसको देखने में, आपके आंख में स्ट्रेन क्रिएट होता है। स्ट्रेन मतलब आपका थोड़ा सा कह सकते हैं खिंचाव या फिर आपको दर्द या फिर कह सकते हैं आप इसको फोर्स टाइप का लगता है। स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेन आपने पढ़ा होगा फोर्स पॉइंट एरिया वाला, तो वही आपको स्ट्रेन महसूस होता है, उसमें से खिंचाव महसूस होता होगा, आपको आँख थोड़ा सा ज़्यादा जोर डालना पड़ता होगा, तो ये इस रीजन से होता है। तो नियर विजन अच्छे से दिखता है, लेकिन क्या होता है दूर का विजन में क्या होता है आपको परेशानी हो जाती है, ठीक है। तो सॉरी क्या बोल दिए हम, उल्टा बोल दिए कि आपका पर्सन का जो नियर डिस्टेंस विजन होता है वो क्या होता है अच्छा होता है, लेकिन नियर विजन जो होता है वो क्या होता है परेशानी हो जाती है। क्यों? क्योंकि नियर विजन जो होता है वो शिफ्ट कर गया रहता है। क्या होता है वो शिफ्ट कर गया रहता है, ठीक है, आई से। तो इसका आंसर हो जाता है आपका option number one is the right answer. Next आपका है नंबर फोर्थ क्वेश्चन, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में अगर हमने आपको यदि बोल दिया हो कि डिस्टेंस पॉइंट क्या होता है आपका, सॉरी अगर हमने आपको बोला हो कि डिस्टेंस पॉइंट डिफिकल्टी होता है देखने में, तो वो गलत है। हमने आपको एक फिर से एक बार बता देते हैं कि हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है आपका नियर पॉइंट जो होता है वो क्या होता है आपका शिफ्ट हो जाता है अवे फ्रॉम आई से, यानी आँख से वो नियर पॉइंट जो होता है वो दूर चला जाता है। जनरली नियर पॉइंट जो होते हैं आपके पच्चीस सेंटीमीटर के आसपास होते हैं, लेकिन हाइपरमेट्रोपिया बीमारी में ग्रेटर देन पच्चीस सेंटीमीटर हो जाता है, क्योंकि नियर पॉइंट जो होता है वो आँख से दूर चला जाता है। और इस बीमारी में क्या होता है आपको कि डिस्टेंस ऑब्जेक्ट को यानी दूर ऑब्जेक्ट को देखने में परेशानी नहीं होती है और आपके नियर ऑब्जेक्ट को यानी नज़दीकी ऑब्जेक्ट को देखने में परेशानी होती है, और जिस कारण से हमें डिफिकल्टी महसूस होती है और आंख में हमारे स्ट्रेन क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। अब आपको समझ में आ गया होगा, शायद कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है आपको, क्वेश्चंस को अच्छे से देखना है, सीखना है। और आपको बता दें कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए आप किसी भी प्रैक्टिस सेट्स को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। हमारे अकॉर्डिंग आप Pariksha App के प्रैक्टिस सेट्स को ज्वाइन कर लीजिए, ये आपके लिए बेहतर होगा। यदि आप अभी ज्वाइन करते हैं Pariksha App के प्रैक्टिस सेट्स को तो आपको, आपको थ्री मंथ का वैलिडिटी आपको यहाँ पे रहेगा, और आप कह सकते हैं कि मार्च तक आपके एग्जामिनेशन जब होंगे तो उससे पहले आप दो बार तीन बार प्रैक्टिस सेट्स को रिवाइज कर लिए रहेगा, तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाएगा और आप कह सके तो कंसेप्ट भी अच्छे खासे उसमें आपको क्लियर होते चले जाएंगे, ठीक है। तो Pariksha App के प्रैक्टिस को जरूर लीजिए। आपको बता देते हैं कि डिफेंस एग्जाम, डिफेंस पैकेज के रिगार्डिंग Pariksha App ने ऑल एग्जाम कह सकते हैं कि all exam one pass practice set three month validity वाला लॉन्च किया है। तो आपको ये जो वैलिडिटी वाले प्रैक्टिस सेट्स हैं, यानी थ्री मंथ वैलिडिटी वाले जो प्रैक्टिस सेट्स हैं, इसका प्राइस आपका फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। लेकिन यदि आप TUTOR50 का कोड डालते हैं कैपिटल लेटर में T U T O R five zero, इस तरह से TUTOR50 का कोड डालते हैं तो ये आपको practice sets two ninety nine rupees में मिल जाता है। क्यों मिलता है? क्योंकि ये आपका फिफ्टी परसेंट आपका ऑफ हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको बता दें कि जब सभी स्टूडेंट जिन लोगों ने अभी तक प्रैक्टिस सेट्स को नहीं लिया है तो जरूर प्रैक्टिस सेट्स को लीजिए, क्योंकि अभी आप प्रैक्टिस सेट्स को लेते हैं तो आपको अच्छे खासे समय मिल जाएगा इन प्रैक्टिस सेट्स को रिवाइज करने का। आप ऐसा नहीं सोचिए कि सर कंसेप्ट तो हम पढ़े नहीं है पूरा पूरा, तो हम कैसे प्रैक्टिस सेट्स को बनाएंगे, तो बिल्कुल नहीं। आपको प्रैक्टिस सेट्स ट्राई करना है, अटैम्प्ट करना है, नहीं बनता है सीखना है। वहाँ से जो क्वेश्चंस के आंसर होते हैं वो सभी क्वेश्चंस के आंसर हिंदी इंग्लिश दोनों में होते हैं, तो आपको सीख लेते हैं वहाँ पर तो ज़्यादा बेहतर होगा आपको, ठीक है। दोबारा बनाइएगा, तिबारा बनाइएगा, इससे क्या होगा आपको कि कह सकते हैं कि कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, आपका कंसेप्ट जो होगा वो अच्छे से रिवाइज होता चला जाएगा, ठीक है। तो आप इस प्रैक्टिस सेट्स को लीजिए। कोई डाउट होगा प्रैक्टिस सेट्स को लेने के दौरान, किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपके कमेंट्स का जवाब बिल्कुल दिया जाएगा। तो आइए बढ़ते हैं नंबर क्वेश्चन फोर्थ की ओर। नंबर फोर्थ क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि amount of water vapour in the atmosphere is measure in terms of, जो आपके वायुमंडल में, अ, जो जलावाष्प की मात्रा डैश के रूप में मापा जाता है, यानी आपके एटमॉस्फेयर में जो वा-, वाटर वेपर प्रेजेंट होते हैं उसको हम किसके टर्म्स में मापते हैं, तो उसे हम ह्यूमिडिटी के टर्म्स में मापते हैं। तो आंसर हो जाता है हमारा option number one is the right answer, ठीक है। ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता, आर्द्रता इज द राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है नंबर फिफ्थ क्वेश्चन। नंबर फिफ्थ में लिखा जा रहा है कि स्फेरिकल बॉल, क्या लिखा जा रहा है, spherical ball made up of steel when dropped in mercury contain container will. कहा जाता है कि स्टील की बनी एक गोलाकार गेंद जब पारा कंटेनर में गिराई जाती है, यानी मरकरी कंटेनर में गिराई जाती है तो क्या होता है? जब स्टील की बनी बॉल, जब आपकी स्टील की बनी बॉल को हम क्या करते हैं मरकरी के कंटेनर में गिराते हैं तो क्या होता है? तो याद रखिएगा जब भी स्टील के बॉल को हम मरकरी के कंटेनर में गिराते हैं तो वो क्या करता है, मरकरी के सरफेस पे ही रह जाता है, will be on the surface of mercury. इसका आंसर होता है option number two is the right answer, right answer यानी पारे की सतह पर हो जाता है, यानी पारे की सतह जो होते हैं, जैसे मान लेते हैं ये कंटेनर है, इसमें मरकरी प्रेजेंट है आपका, ठीक है, तो इसके क्या करता है वो बॉल जो होता है वो इसी की सतह पे यानी इसके सरफेस पे ही ऊपर ही अटक जाता है, जैसे यहाँ पे ही अटक जाता है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो डेंसिटी होता है, लिख सकते हैं कि डेंसिटी ऑफ जो बॉल होता है या फिर डेंसिटी ऑफ मरकरी जो होता है वो क्या होता है, ग्रेटर देन होता है डेंसिटी ऑफ बॉल के, ठीक है। डेंसिटी ऑफ मरकरी जो होता है वो क्या होता है आपका, क्या होता है आपका ग्रेटर देन होता है आपके डेंसिटी ऑफ बॉल से। इस कारण से क्या होता है हमारा जो बॉल होता है वो सरफेस पे ही तैरने लगता है, ठीक है। जो डेंसिटी स्टील का होता है वो डेंसिटी आपका लगभग सात पॉइंट सात पाँच से लेकर आठ पॉइंट जीरो पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है। इसे हम थोड़ा सा लिख देते हैं, ये आपको डाटा याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये रेंज देखेंगे तो आपको शायद हमेशा याद रहेगा कि इसका कम रहता है, ठीक है। तो सेवन पॉइंट सेवन फाइव से लेकर आपका कितना होता है eight point zero five gram पर सेंटीमीटर क्यूब के आसपास रहता है किसका, बॉल का, स्टील बॉल का, ठीक है। ये आपका कौन सा बॉल है, तो ये आपका steel, S T W L, steel ball, ठीक है, स्टील बॉल है। और ये क्या आपका है, ये आपका मरकरी है, ठीक है, तो इसका जो मरकरी का होता है वो डेंसिटी होता है तेरह पॉइंट पाँच तीन चार ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि मरकरी का जो डेंसिटी होता है वो ज़्यादा होता है as compare to the steel ball, ठीक है। सो इस कारण से हमारा जो स्टील बॉल होता है वो सिर्फ सरफेस पे ही रह जाता है, वो अंदर नहीं डूबता है, यानी सिंक नहीं करता है, ठीक है, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको याद रखिएगा, पार्शियली इमर्ज भी नहीं लिख दीजिएगा। पार्शियली इमर्ज मतलब क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पे जो फोटो बनाया है ये थोड़ा सा पार्शियली इमर्ज जैसा दिख रहा है, तो आप पार्शियली इमर्ज मत लिखिएगा क्योंकि ये भी आपको गलत ही माना जाएगा, ठीक है। वो सरफेस पर रह जाता है, जैसे सरफेस पर रह जाता है तो इसको हम बनाते हैं आपको इस तरीके से, जैसे ये सिर्फ सरफेस पे है, ठीक है, सरफेस पे टच किया है, यहाँ पे नहीं बन पा रहा है, चलिए ये सिर्फ सरफेस पे टच किया रहता है, ये कोई आपका सिंक नहीं करता है, ना पार्शियली ना आपका कंप्लीटली, किसी भी तरीके से वो सिंक नहीं करता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होता है बताइए, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट आपका है number seventh question, sorry number six question. Number six में लिखा जा रहा है कि द, क्या लिखा जा रहा है, एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि the sounds having a frequency of twenty hertz to twenty thousand hertz are known as, ठीक है, कहा जा रहा है कि जो होते हैं, सॉरी, जो आपके साउंड होते हैं जिनका फ्रीक्वेंसी बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में होता है, उसको हम क्या कहते हैं, तो उसे हम ऑडिबल साउंड के नाम से जानते हैं। कि साउंड से ऑडिबल साउंड यानी सुनने वाला साउंड, यानी श्रव्य ध्वनिया, यानी सुनने वाला साउंड जो ऑडिबल हो आपको, ठीक है। तो उसका फ्रीक्वेंसी कितना होता है, बीस हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच में होता है, ठीक है। तो आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं, सो याद रखना है। नेक्स्ट आपका है नंबर सेवेंथ क्वेश्चन। यहाँ लिखा जा रहा है कि pure water is bad conductor of electricity because it is, कहा जा रहा है कि प्योर वाटर जो होता है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, ऐसा क्यों, क्यों बताइए। तो यहाँ पे होता है इसका आंसर फीबली आयोनाइज, क्योंकि वो क्या होते हैं, कमजोर आयनित होते हैं, यानी कहने का मतलब जो प्योर वाटर होते हैं उसमें आयन की मात्रा कम होती है। आपको पता होना चाहिए कि कभी भी इलेक्ट्रिसिटी तभी प्रेजेंट, तभी भी फ्लो होता है, कहीं पे भी इलेक्ट्रिसिटी तभी फ्लो होता है जब आपके फ्री मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। और फ्री मोबाइल कौन सा वाला, ये वाला आपका मोबाइल नहीं, ये वाला मोबाइल नहीं जिसमें से दिखता है वो वाला मोबाइल नहीं, ठीक है। ये कौन सा मोबाइल होता है, तो ये मोबाइल मतलब ही फ्री होता है, यानी कहने का मतलब आपके किसी भी सब्सटेंस से इलेक्ट्रॉन्स तभी, सॉरी करंट तभी पास हो जाते हैं जब उसके पास क्या होते हैं आपके फ्री, कह सकते हैं कि मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स होता है या फिर कह सकते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है, ठीक है। फ्री मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स बोलने की जरूरत नहीं, क्योंकि फ्री का मतलब ही फ्री ही होगा और मोबाइल का मतलब भी क्या होता है फ्री, यानी घूमने वाला, ठीक है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए, यानी मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स उसके पास प्रेजेंट होना चाहिए। लेकिन प्योर वाटर में ऐसा नहीं होता है, प्योर वाटर में मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स बहुत ही कम होता है या फिर कहते हो न के बराबर होता है। इसका आंसर क्या होता है, वो आपका pure water bad conductor of electricity होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, फीबली आयोनाइज्ड, कमजोर आयनित, ठीक है। नेक्स्ट आपका है number eighth question. Number eighth में लिखा जा रहा है कि gamma rays have greater similarities with, कहा जाता है कि गामा किरणें में सबसे अधिक समानता होती है। तो गामा किरण और आपका एक्सरे, इन दोनों में क्या होते हैं आपके लगभग सिमिलरिटीज देखे जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थ्री, यानी गामा किरण हैज़ ग्रेटेस्ट सिमिलरिटी, यानी सबसे ज़्यादा सिमिलर होता है आपके एक्सरे से। किसके से, एक्सरे से, ठीक है। जैसे ए रे है और बी रे है ना, आप इसको अल्फा रे मान सकते हैं और बीटा रे मान सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा आप गलती लिखा गया है, थोड़ा आप इसको समझिएगा। इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं ताकि ऐसा नहीं लगेगा कि आपको ए और ए और बी रे कहाँ से नया उत्पन्न हो गया। अल्फा रे और क्या आपका बीटा है, ठीक है, चलिए इस तरीके से लिखिए। अब वैसे भी हमको मतलब तो है नहीं, ये क्वेश्चन तो गलत ही होगा, ऑप्शन दोनों वाला ऊपर, ठीक है। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा एक्सरे, यानी ग्रेटेस्ट सिमिलरिटी किसका होता है? गामा रे का एक्सरे के साथ होता है। तो नेक्स्ट आपका है number ninth question. Number ninth में लिखा जा रहा है कि in the absence of ozone layer which rays will enter into atmosphere. Question वही है लेकिन थोड़ा सा आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए दिया गया। आप कैसे देखिएगा, आपको पता होगा कि ओजोन लेयर जो होता है, ओजोन लेयर क्या होता है, ओ थ्री का लेयर होता है, ठीक है। और ओजोन आपने पढ़ा होगा कि ओजोन लेयर में समय के साथ डिप्लेशन हो रहा है, यानी उसमें छिद्र बन रहा है, ठीक है। तो उसमें जब छिद्र बन रहा है तो आपने ये भी पढ़ा होगा कि ओजोन लेयर अगर डिप्लेट होता है तो उससे हमारे जो सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आते हैं वो क्या करते हैं, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आता है वो क्या करता है, ओजोन जो लेयर जो होता है वो हमें प्रोटेक्ट करता है उससे, ठीक है। लेकिन ओजोन लेयर में डिप्लेशन हो रहा है तो इस कारण से अल्ट्रावायलेट रेज नीचे आ रहे हैं और अल्ट्रावायलेट रेज जब नीचे आएंगे तो उससे बहुत सारी बीमारियाँ होती है, आँख में प्रॉब्लम होता है, स्किन प्रॉब्लम होता है और भी बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। तो इस कारण से क्या होता है आपको अल्ट्रावायलेट से कैंसर की बीमारियां भी होती है और भी अदर बीमारियां होती है जो कि क्या है, हानिकारक है ह्यूमन बींग्स के लिए। तो ऐसा कि किस कारण से होता है, तो ओजोन लेयर की डिप्लेशन के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि in the absence of ozone layer, ozone layer की एब्सेंस में यानी ओजोन लेयर अगर नहीं रहेगा तो हमारा कौन सा रे इनमें से क्या होगा, एटमॉस्फेयर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो वो होगा आपका अल्ट्रावायलेट रे, जिसे कि हम यूवी क्या कहते हैं, यूवी रेज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, यूवी रेज, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका बताइए, तो इसका आंसर होगा ultraviolet rays, option number C, यानी पाराबैंगनी। क्या है, पाराबैंगनी। नेक्स्ट आपका है tenth question. Number tenth question में लिखा जा रहा है कि the filament of electric bulb is made up of, ठीक है। इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट जो होते हैं वो किससे बने होते हैं, तो सिंपल क्वेश्चन है, ये तो हम लल्लू वाला क्वेश्चन है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट जो होते हैं वो टंगस्टन से बने होते हैं, ये सभी स्टूडेंट को पता होता है, ठीक है। और ये क्वेश्चन में कोई गलती करके आएगा तो भाई उसका भगवान ही भरोसा है ना, तो ये क्वेश्चन तो गलत नहीं होना चाहिए। तो क्या होगा इसका, इलेक्ट्रिक बल्ब में जो फिलामेंट लगे होते हैं वो आपके किसके बने होते हैं, तो टंगस्टन के बने होते हैं, ठीक है। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रकार का डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। तो thanks for watching video, तब तक के लिए बाय बाय।